कि CFTRI की ब्रांड वैल्यू इतनी ज्यादा अच्छी है कि वो डायरेक्टली एंटर करते हैं एमएनसीज में। तो ये एक टाइप से आपको एक शॉर्टकट मिल जाता है अगर आप जल्द से जल्द अपने कैरियर को एक ऊंचाइयों तक लेकर जाना चाहते हो, मतलब जल्द से जल्द आप एक अच्छी एमएनसीज में पहुंचना चाहते हो या फिर आप फर्दर आरएनडी फील्ड में अपने कैरियर को ग्रो करना चाहते हो, तो अगर आप CFTRI में एंटर कर जाते हो तो यह आपके लिए एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी हो जाता है। Educational Qualification की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मोस्टली जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर साइंस या रिलेटेड फील्ड से होते हैं वो सब एलिजिबल हो जाते हैं। कैसे यहाँ पर हम देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर आगे बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की कि क्या प्रोसेस होता है, कैसे आपको सिलेक्शन लेना है। तो यहाँ पर बात हो रही है कि कैंडिडेट्स को एंट्रेंस टेस्ट में अपीयर करना पड़ेगा। अब आगे देखते हैं यहाँ पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी रहने वाली है आपके एग्जाम की, यानी CFTRI entrance exam की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो ये होती है 55 to 65% of total marks. तो मेन मैटर यहाँ पर आता है कि क्या सिलेबस होने वाला है आपके एग्जाम का। तो यहाँ पर आपसे टोटल 10 सब्जेक्ट्स आपसे टोटल पूछे जाएंगे। उन 10 सब्जेक्ट में कौन कौन सा सब्जेक्ट आपसे पूछा जाएगा, क्या क्या टॉपिक होंगे सारे सब्जेक्ट के, आइए उसको सबसे पहले डिस्कस करते हैं। Hello students, welcome to Swa Education. दोस्तों CFTRI यानी central food technological research institute की तरफ से MSc in food technology में जो एडमिशन होता है उसका नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम यही सारी बातें करने वाले हैं। हम सबसे पहले बात करेंगे कि क्या Educational Qualification होनी चाहिए कैंडिडेट्स का अगर वो इस एग्जाम में अपीयर होना चाहते हैं। इसके अलावा हम यहाँ बात करेंगे Total No. of Seats कितनी है। आगे हम बात करने वाले हैं क्या शेड्यूल है इस एग्जामिनेशन का, मतलब कब आपका एडमिट कार्ड आता है, किस डेट को आपका एग्जाम होगा और किस डेट को आपका यहाँ पर रिजल्ट रिलीज होगा। ये सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं CFTRI के द्वारा। आगे हम बात करेंगे यहाँ पर कि लास्ट एग्जाम जो हुआ था उसका एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना था। लास्टली हम यहाँ पर बात करने वाले हैं सिलेबस की और कैसे आपको प्रिपेयर करना है CFTRI entrance exam की। ये सारी बातें हम आज की इस वीडियो में करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। आगे जाने से पहले देखिए हम एक बात डिस्कस कर लेते हैं आपसे कि अगर आप एक ऑर्डिनरी स्टूडेंट हो, आपने एक ऑर्डिनरी कॉलेज से अपना ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, तो आपके सामने वेरियस हर्डल्स आते हैं। अगर आप जॉब करना चाहते हो, किसी ना किसी इंडस्ट्री में जाकर के वर्क करना चाहते हो, तो बहुत सारे हर्डल से होकर के गुजरना पड़ता है। क्या क्या हर्डल्स होते हैं? पहली चीज तो जो ज्यादातर कॉलेजेस हैं खास करके फूड टेक से रिलेटेड फील्ड में, वो प्लेसमेंट्स नहीं प्रोवाइड कराते हैं। तो जनरली देखने को मिलता है कि आपको खुद अप्रोच करना पड़ता है किसी इंडस्ट्री में, वहां पर जाते हो आप एज अ फ्रेशर, फिर आप वहां पर वर्क करना शुरू करते हो और जनरली ये देखने को मिलता है कि शुरुआत में आपको रखा जाता है एज अ ट्रेनी। तो जब आप ट्रेनी फेज में रहते हो तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज में तो आपको सैलरीज प्रोवाइड कराई जाती हैं, बट मोस्टली ये देखा गया है कि बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जहां पर आपको सैलरी नहीं दी जाती है इस फेज में जब तक आप ट्रेनी रहते हो, और ट्रेनी आप 3 मंथ से लेकर के अप टू 1 ईयर तक रहते हो। आगे हम देखते हैं यहाँ पर कि ट्रेनी फेज के बाद आपको एक परमानेंट पोस्ट डेजिग्नेट की जाती है उसी इंडस्ट्री में। अब उस इंडस्ट्री में जब आप परमानेंट एक पोस्ट पर डेजिग्नेटेड हो जाते हो तो तब आप एक्सपीरियंस लेते हो, वहां पर एक्सपीरियंस लेते हो, फिर फर्दर प्रमोशंस लेते हो। इस फेज में आपको 2 टू 3 ईयर लग जाता है। आगे अगर हम बात करते हैं प्रमोशंस के बाद आप स्विच करते हो इंडस्ट्रीज को, वेरियस इंडस्ट्रीज में जाते हो, अलग अलग इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस लेते हो।
तब कहीं ना कहीं जाकर के एक बार आपको चांस मिलता है कि एक मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन में आप इंटर कर सको। खास करके जो फूड टेक ग्रेजुएट्स होते हैं उनको ये सारे हर्डल्स से होते हुए गुजरना पड़ता है अगर आपको किसी एमएनसी में इंटर करना है तो। लेकिन अगर आप यही पोस्ट ग्रेजुएशन आप CFTRI से करते हो तो CFTRI के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको एक बेनिफिट होता है। यहाँ पर उनको ये बेनिफिट होता है कि CFTRI की ब्रांड वैल्यू इतनी ज्यादा अच्छी है कि वो डायरेक्टली इंटर करते हैं एमएनसीज में। तो ये एक टाइप से आपको एक शॉर्टकट मिल जाता है अगर आप जल्द से जल्द अपने कैरियर को एक ऊंचाइयों तक लेकर जाना चाहते हो, मतलब जल्द से जल्द आप एक अच्छी एमएनसीज में पहुंचना चाहते हो या फिर आप फर्दर आरएनडी फील्ड में अपने कैरियर को ग्रो करना चाहते हो, तो अगर आप CFTRI में एंटर कर जाते हो तो ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी हो जाता है। तो ये यहां पर डिफरेंस होता है एक ऑर्डिनरी कॉलेज से पढ़ने का और CFTRI से पढ़ने का। ये चीजें क्लियर हुई आपको। अब हम यहां पर बात करते हैं कि CFTRI का फॉर्म भरने के लिए आपके पास कौन सी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। Educational Qualification की अगर हम बात करें तो यहां पर मोस्टली जितने भी स्टूडेंट्स यहां पर साइंस या रिलेटेड फील्ड से होते हैं वो सब एलिजिबल हो जाते हैं। कैसे, यहां पर हम देखते हैं। यहां पर लिखा हुआ है कि बैचलर्स डिग्री इन साइंस, यानी साइंस का मतलब क्या है यहां पर, यानी बीएससी। बीएससी आपका किसी भी फील्ड में हो, आप बीएससी यहां पर बायोलॉजी से हो तब भी एलिजिबल हो जाते हो, मैथ से हो, फिजिक्स से हो, किसी भी फील्ड से हो, माइक्रोबायोलॉजी से हो, किसी से भी हो तो आप यहां पर एलिजिबल हो जाते हो। या फिर आप एग्रीकल्चर या एलाइड सेक्टर से हो, जैसे कि आप यहां पर डेयरी टेक्नोलॉजी से अगर आपने बैचलर्स किया है या आपने बीएससी एग्रीकल्चर किया है तब भी आप एलिजिबल हो जाते हो। इसके साथ साथ आप अगर इंजीनियरिंग से रिलेटेड किसी भी डिग्री को यहां पर लिए हो, बीई आपने किया हुआ है तब भी एलिजिबल हो जाते हो आप। इसके साथ यहां पर टेक्नोलॉजी वर्ड लिखा हुआ है, यानी बीटेक वाले भी सबके सब एलिजिबल हो जाते हैं। अब हमारे पास बहुत सा क्वेश्चन आता है ऐसे स्टूडेंट के जो कि बीवोक को परसू किए हुए हैं, यानी बीवोक वाले स्टूडेंट्स यहां पर काफी कंफ्यूज रहते हैं कि क्या हम यहां पर एलिजिबल हैं या नहीं है। तो बीवोक के कैंडिडेट के लिए मैं बता दूं, अगर आपके डिग्री में साइंस वर्ड लिखा हुआ है, यानी BVoc in food science suppose that है, या BVoc in food technology suppose that है, बीवोक इन फूड इंजीनियरिंग है, या इन वर्ड्स में से किसी भी एक वर्ड को यहां पर लिखा हुआ है तो आप एलिजिबल हो जाते हो। यानी BVoc food processing and technology, BVoc food technology, BVoc food science, आप सब लोग यहां पर एलिजिबल हो जाते हो इस एग्जाम को यहां पर अपीयर करने के लिए। ठीक है, आगे यहां पर बात हो रही है कि मिनिमम आपके पास कितना परसेंट मार्क्स होना चाहिए ग्रेजुएशन में। तो मिनिमम आपके पास 55% मार्क्स होना चाहिए। किन किन कैंडिडेट्स के लिए, जो जनरल हैं, जो ईडब्ल्यूएस से हैं, जो ओबीसी हैं, इसके साथ साथ ऐसे कैंडिडेट्स जो कि डिफेंस पर्सनल से बिलोंग करते हैं, ठीक है, इनके पास यहां पर 55% मिनिमम मार्क्स होना चाहिए ग्रेजुएशन में। अब कुछ स्टूडेंट्स का यहां पर सवाल आएगा कि सर हम तो अभी फाइनल ईयर में हैं, हमने तो अभी अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट ही नहीं किया है, तो क्या हम इस एग्जाम में अपीयर कर सकते हैं, क्या हम फॉर्म को फिल कर सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। यहां पर यह भी चीज मेंशन की गई है कि candidates waiting for final year results, मतलब अगर आप फाइनल सेमेस्टर में हो या फाइनल ईयर में हो और आप अपने रिजल्ट्स का वेट कर रहे हो, और आप इस एग्जाम में अपीयर करना चाहते हो तो आप अपीयर कर सकते हो, बशर्ते आपको क्या करना है कि जब आपका रिजल्ट आ जाए तो रिजल्ट को मेल कर देना है। उसके लिए एक डेट यहां पर दी गई है, आप नोटिफिकेशन को डिटेल में पढ़ोगे तो वहां पर एक डेट मेंशन की गई है, उससे पहले आप यहां पर जो भी आपका रिजल्ट है उसको मेल कर सकते हो। 55% की अगर हम बात करें, ये बात हो गई जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी की, और 50% यहां पर मार्क्स चाहिए होता है एससी, एसटी और पीडब्ल्यू कैंडिडेट्स को अगर आप इस एग्जाम में अपीयर करना चाहते हो। आगे चलते हैं हम लोग। अब देखिए आगे यहां पर बात हो रही है कि कुछ अदर टाइप की यहां पर सीट्स या कुछ अदर टाइप का भी यहां पर कोटा होता है, जैसे कि इंडस्ट्रियली स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स, इनके लिए यहां पर दो सीट्स होती हैं एक्स्ट्रा। इसके साथ साथ यहां पर कुछ और कैंडिडेट्स होते हैं जैसे कि डिफेंस पर्सनल के लिए उनके पास भी दो सीट एक्स्ट्रा होती है, तो उन कैंडिडेट्स के लिए भी सेम क्राइटेरिया होता है, सेम वही क्वालिफिकेशंस हैं, बट यहां पर डिफरेंस ये आ जाता है कि इन कैंडिडेट्स को शो करना होता है सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप, मतलब कोई ना कोई इंडस्ट्री जो इनको स्पॉन्सर करना चाहती है वो अपनी तरफ से एक सर्टिफिकेट रिलीज करे, तभी ऐसे कैंडिडेट्स इस कॉलेज में जाकर के पढ़ सकते हैं। क्लियर हुआ ये सारी चीजें? आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए यहां पर सबसे पहले बात करते हैं Total No. of Seats की। Total No. of Seats की अगर हम बात करें तो 30 सीट्स तो हैं ही, नॉर्मली 30 सीट्स सारे कैंडिडेट्स के लिए हैं। कुछ जैसे मैंने बताया कि दो सीट यहां पर रिजर्व हैं डिफेंस पर्सनल के लिए और दो सीट यहां पर इंडस्ट्रियली स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स के लिए होती हैं। It is subject to availability of suitable candidate, मतलब इसका मतलब यह है कि अगर सुटेबल कैंडिडेट ना मिला CFTRI को तो हो सकता है कि ये सीट वैकेंट चली जाए, ये भी चीजें यहां पर लिखा हुआ है। ठीक है, ये सारी बातें आपको समझ में आई। आगे बात करते हैं हम लोग। अब देखो यहां पर अब बात करते हैं Schedule of Examination की कि क्या शेड्यूल होने वाला है, कौन कौन सी ऐसी डेट्स हैं, कब आपको फॉर्म भरना है, ये सारी बातें यहां पर होने वाली हैं। तो डेट की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहां पर मेंशन किया गया है टेंथ ऑफ अप्रैल 2024। ये जो डेट है, इस डेट से आपका जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा, आप एप्लीकेशन को फिल करना शुरू कर सकते हो इस डेट से। आगे यहां पर बात हो रही है फिफ्थ ऑफ जून जो है ये आपका लास्ट डेट है, इस डेट पे आपका एप्लीकेशन क्लोज हो जाएगा, इसके बाद आप फिल नहीं कर सकते हो। आगे यहां बात हो रही है 26 जून 2024 के ऑनवर्ड्स आपका जो एडमिट कार्ड है वो रिलीज होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब एडमिट कार्ड आपका 26 जून को रिलीज हुआ तो जुलाई 7 यानी संडे का दिन जुलाई 7 को आपका यहां पर एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, एंट्रेंस एग्जाम के बाद यहां पर थर्टीएथ ऑफ जुलाई को आपका यहां पर रिजल्ट रिलीज कर दिया जाएगा। आप अपना रिजल्ट यहां पर देख सकते हो वेबसाइट पर लॉगिन करके। आगे यहां बात हो रही है कि नाइन्थ अगस्त को आप यहां पर एडमिशन लेना शुरू कर सकते हो, काउंसलिंग कराना शुरू कर सकते हो। उसके बाद यहां बात हो रही है कि ट्वेल्थ ऑफ अगस्त से आपकी क्लासेस यहां पर शुरू हो जाएंगी। तो ये सारी डेट्स को यहां पर मेंशन किया गया है, सारी डेट्स को बताया गया है, एक एक चीजें यहां पर CFTRI ने मेंशन किया है। क्लियर हुआ ये सारी बात? आगे चलते हैं हम लोग। अब देखिए आगे यहां पर बात हो रही है Application fee कितनी होगी आपकी। तो Application fee जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के केस में और डिफेंस पर्सनल के केस में यहां पर टू थाउजेंड रुपीज होने वाली है। और अगर हम बात करें एससी, एसटी और पीडब्ल्यू पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स की तो यहां पर वन थाउजेंड रुपीज उनका Application fee होने वाला है। ठीक है, आगे चलते हैं।
अब देखिए आगे यहाँ पर Course fee की बात हो रही है। Course fee का मतलब है आपने यहाँ पर फॉर्म फिल किया, आपने एग्जाम दिया, अब आप यहाँ पर एंटर कर गए हो इंस्टीट्यूट में। एंटर करने के बाद आपको जो कोर्स है उसकी फीस देनी पड़ती है, यानी पर सेमेस्टर आपको कुछ अमाउंट यहाँ पर पे करना पड़ता है कॉलेज को। तो पर सेमेस्टर आपको यहाँ पर कितना अमाउंट पे करना पड़ेगा, it is thirty thousand rupees. Thirty thousand rupees तो सारे नॉर्मल कैंडिडेट्स के लिए है, लेकिन जो इंडस्ट्रियली स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स होते हैं या जो डिफेंस पर्सनल्स होते हैं उनको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज यहाँ पर पे करना पड़ता है पर सेमेस्टर। आपके टोटल फोर सेमेस्टर्स होते हैं, पर सेमेस्टर आपको यहाँ पर नॉर्मली अगर सारे स्टूडेंट को देखें तो थर्टी थाउजेंड रुपीज पे करना पड़ता है। क्लियर हुआ ये? आगे चलते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ पर आगे बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, कि क्या प्रोसेस होता है, कैसे आपको सिलेक्शन लेना है। तो यहाँ पर बात हो रही है कि कैंडिडेट्स को एंट्रेंस टेस्ट में अपीयर करना पड़ेगा। आपका ये जो एंट्रेंस टेस्ट है वो एमसीक्यू बेस्ड होने वाला है और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी होती है। वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग होने वाली है और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके सामने होते हैं। ठीक है, तो ये सारी बातें क्लियर हुई। आगे बात होती है यहाँ पर क्या क्या आपके पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए जो कि आपको अपलोड करने हैं। तो यहाँ पर आपके पास recent passport size coloured photograph होना चाहिए, इसके साथ साथ आपका सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड होगा। सारे सेमेस्टर की मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास, या अगर आप फाइनल ईयर में हो तो जितने सेमेस्टर्स आपने अभी तक दिए हैं उन सबका यहाँ पर ग्रेड शीट आपके पास होना चाहिए। आगे यहाँ पर हो रहा है बात की proof of date of birth, यानी क्लास टेंथ की जो मार्कशीट है या आपका जो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होता है वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। आगे बात हो रही है कि certificate of claim for reservation, अगर आप OBC, EWS, SC, ST category से बिलोंग करते हो तो आपके पास वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। आगे बात हो रही है यहाँ पर कि पेरेंट्स या गार्जियन का जो इनकम टैक्स रिटर्न है या जो इनकम प्रूफ है वो सारी चीजें आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप इंडस्ट्रियली स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट हो तो आपके पास उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, और अगर आप यहाँ पर डिफेंस पर्सनल्स हो तो उसके पास उसका भी रिलेटेड डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। क्लियर है ये सारी चीजें? आगे चलते हैं। अब देखिए यहां पर बात हो रही है सिलेबस की, तो मेन मैटर यहां पर आता है कि क्या सिलेबस होने वाला है आपके एग्जाम का। तो यहां पर आपसे टोटल टेन सब्जेक्ट्स आपसे टोटल पूछे जाएंगे। उन टेन सब्जेक्ट में कौन कौन सा सब्जेक्ट आपसे पूछा जाएगा, क्या क्या टॉपिक होंगे सारे सब्जेक्ट के, आइए उसको सबसे पहले डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले यहां पर आपको देखने को मिलेगा सब्जेक्ट वाइज अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम फिजिक्स देख रहे हैं कि फिजिक्स आपसे पूछा जाएगा। फिजिक्स में सारी चीजों को यहां पर बताया गया क्या क्या आपसे पूछेगा। तो element of mechanics, law of thermodynamics, mode of heat transfer, electrostatics, magnetism, electrodynamics, इसके साथ साथ यहां पर मेंशन किया गया है outlines in optics and sound, electromagnetic radiations, radioactivity and element in quantum physics. तो आपने देखा यहां पर कि सिलेबस को यहां पर एज सच मेंशन किया गया है। ये टॉपिक्स होते बहुत बड़े हैं, लेकिन इन टॉपिक्स में आपको इन डिटेल जाकर के स्टडी नहीं करनी है, बहुत ज्यादा आपको डिटेलिंग पे ध्यान नहीं देना है। यहां पर आपको जो एक आउटलाइन होता है इन सारे टॉपिक्स का, उसी को यहां पर आपको कवर करना है और रिलेटेड क्वेश्चंस जो भी होते हैं उसको सॉल्व करना होता है। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। आगे देखिए केमिस्ट्री का पोर्शन आता है। तो केमिस्ट्री के पोर्शन में यहाँ पर दो पार्ट में डिवाइडेड है बेसिकली ये जो आपका केमिस्ट्री का पोर्शन है। एक तो है कोर केमिस्ट्री का पोर्शन, जैसे कि आप ऊपर देख रहे हो कि गैस लॉज है, property of gases, colligative properties, thermochemistry, orbital, molecular orbital theory, chemical bonds, ये सारी चीजें तो कोर केमिस्ट्री का पार्ट हो गई, आइसोमेरिज्म वगैरह ये सारी चीजें दी हुई हैं। लेकिन इसी इसी में आपको यहाँ पर फूड केमिस्ट्री का भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। फूड केमिस्ट्री को यहाँ पर मेंशन किया गया है, उससे रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक्स हैं वो सारी चीजें भी यहाँ पर मेंशन करी गई हैं। तो कौन से टॉपिक है फूड केमिस्ट्री का, वो है composition of food, minerals in food, water activity in food, carbohydrates, mono and disaccharides, proteins, ठीक है, ये सारी चीजें, स्टार्च, सेलुलोज, ये सारी चीजें यहां पर मेंशन की गई है कि फूड केमिस्ट्री के टॉपिक से आपको पूछा जाएगा। क्लियर हुआ ये? तो फूड केमिस्ट्री और कोर केमिस्ट्री दोनों यहां पर आ जाते हैं केमिस्ट्री के पोर्शन में, और ये हुआ आपका फिजिक्स का पोर्शन। आगे चलते हैं। अब देखिए आगे यहां पर बात हो रही है मैथमेटिक्स की। मैथमेटिक्स में आपसे ये सारे टॉपिक्स यहां पर पूछे जाने हैं, जैसे कि theory of quadratic equation, binomial theorem, uses of natural and common logarithms, exponential series, differentiation, successive differentiation, maxima minima, ठीक है, first order and linear differential equations, integration and integral equations. तो ये सारे टॉपिक्स आपसे यहां पर पूछे जाएंगे, ठीक है। इसको जो आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करोगे तो इन डिटेल वहां पर सिलेबस आपको मिल जाएगा, वहां पर जाकर के सारी चीजों को आप देख सकते हो। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर बॉटनी एंड जूलॉजी की। तो बॉटनी और जूलॉजी को यहाँ पर एक साथ रखा गया है, अलग अलग नहीं रखा गया है। इससे रिलेटेड भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि systematics in plant, ecology and evolution, cytology, इसके साथ साथ इकोनॉमिक बॉटनी, टिश्यू कल्चर, ये सारी चीजें पूछी जाएंगी आपको बॉटनी के पोर्शन में। जूलॉजी में अगर हम बात करें तो molecular basis of life, nucleic acid, their role in life, elements of genetics, organisation of animal tissues, elements in human anatomy and physiology, endocrine gland, digestion, absorption, respiration, general physiology of animal, systematic of animal, ये सारे यहाँ पर टॉपिक्स हैं जो कि मेंशन किए गए हैं under the category of zoology and botany. तो ये देखा अभी आपने टोटल चार सब्जेक्ट्स अभी तक आपने टोटल देख लिए हैं। आगे चलते हैं हम लोग। देखो फिफ्थ सब्जेक्ट आपका आता है माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी में यहां पर आपसे पूछा जाएगा historical development in microbiology, morphology, cytology, यहां पर इसको इंक्लूड किया गया है under the category of microbiology, reproduction and genetics of bacteria, yeast, ठीक है, culture techniques, stains and staining techniques, growth and nutrition in physiology of micro organisms, ये सारी चीजें यहां पर मेंशन की गई हैं इन डिटेल। इसके आगे अगर हम बात करें तो फूड बायोटेक्नोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री और न्यूट्रिशन का भी सिलेबस यहां पर आपको इन डिटेल डिस्कस किया गया है, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। आगे यहाँ पर अगला सब्जेक्ट आता है एग्रीकल्चर एंड डेयरी टेक्नोलॉजी का। तो agriculture as well as dairy technology दोनों के यहाँ पर एक साथ इंक्लूड किया गया है, ये सब उसका पार्ट है, उसका एक सिलेबस है, ठीक है। आगे यहाँ पर बात हो रही है फूड इंजीनियरिंग की। फूड इंजीनियरिंग में भी आपको स्पेसिफिक टॉपिक्स यहाँ पर मेंशन किए गए हैं, जैसे कि fundamental of fluid flow, pressure, energy वगैरह, ठीक है। तो ये सारी बातें तो हो गई यहाँ पर फूड इंजीनियरिंग की। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट भी आपसे पूछे जाते हैं, जैसे कि मेंटल एबिलिटी।
यानी ये रीजनिंग का पोर्शन हो गया। अब इसमें ये आपसे क्या क्या पूछेगा, तो analogy, classification, series, coding, decoding, blood relation, direction sense, ठीक है, लॉजिकल वेन डायग्राम्स, ये सारी चीजें आपसे पूछेगा यहाँ पर मेंटल एबिलिटी के सिलेबस में। आगे बात हो रही है general awareness on health and wellness की, तो इसमें आपको डिफरेंट टॉपिक्स को यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, जैसे कि sustainable development goals, carbon footprint, यहाँ पर circular economy, machine learning, food safety and security, food and nutritional labelling, quality management system, vaccine development and drug testing, R and D institutions, welfare scheme of government. तो ये तो हुआ एक कंप्लीट सिलेबस। यहां पर आपने देखा कि टोटल टेन यूनिट्स आपको यहां पर पढ़नी है, टोटल टेन सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने हैं, उसमें वेरियस टॉपिक्स आपको यहां पर मेंशन किया गया है। क्लियर हुई ये सारी चीजें। अब आगे देखते हैं यहाँ पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी रहने वाली है आपके एग्जाम की, यानी CFTRI एंट्रेंस एग्जाम की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो ये होती है 55 to 65% of total marks, क्योंकि यहाँ पर आप देखते हो कि वेरियस नंबर ऑफ सब्जेक्ट आपसे पूछे जाते हैं, तो इतने सारे सब्जेक्ट अगर आपसे पूछे जा रहे हैं तो बहुत ज्यादा मार्क्स यहाँ पर कोई गेन नहीं कर पाता है। तो अबाउट यहाँ पर अगर आप 55 to 65% marks total marks का ला रहे हैं तो आप समझ लो कि आप यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हो एंट्री के लिए, मतलब आपका नाम वो जो लिस्ट रिलीज होती है उसमें आ जाता है। आपको एक बात और बता दें, यहाँ पर मार्क्स नहीं बताए जाते हैं किसी भी कैंडिडेट के कि कितने मार्क्स उन्होंने ऑब्टेन किए हैं। सीधे सीधे यहाँ पर एक लिस्ट को जारी कर दिया जाता है, उसके बेसिस पे आपको पता चल जाता है कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, अब आगे बात करते हैं कि आप इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कैसे करोगे अपने आप को। प्रिपरेशन के लिए अगर आप बात करें तो देखिए आपके पास अभी टोटल 90 डेज अबाउट बचे हुए हैं, तो इन 90 डेज को आप कैसे प्लान कर सकते हो इस एग्जाम को प्रिपेयर करने के लिए। तो सबसे पहली चीज तो आपको स्टिक रहना पड़ेगा यहाँ पर सिलेबस से, जो भी सिलेबस आपको दिया हुआ है सिर्फ उसी पर फोकस करना पड़ेगा और बेसिक्स पर ज्यादा फोकस करना पड़ेगा आपको। बहुत ज्यादा डिटेल में अगर आप जाओगे तो इतने कम समय में आप सिलेबस को कंप्लीट नहीं कर सकते हो। बेसिक्स पर ज्यादा फोकस करिए क्योंकि आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वो बहुत ज्यादा हार्ड नहीं होता है, बहुत ही नॉर्मल से क्वेश्चंस आते हैं, तो इसलिए आपको ये चीज ध्यान देनी है। आगे बात करते हैं यहाँ पर आपको कितने समय में सिलेबस को कंप्लीट कर लेना है। तो अबाउट 70 टू 75 डेज के अंदर आपको पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद जो भी आपके पास 15 टू 20 डेज बच रहे हैं उसमें आपको क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व करने हैं, अगेन एंड अगेन आपको रिवीजन करना है। क्लियर है? आगे यहाँ पर बात हो रही है कि solve the topic wise MCQs, यानी ज्यादा से ज्यादा आपको एमसीक्यूज उस सिलेबस से रिलेटेड, उस टॉपिक से रिलेटेड आपको सॉल्व करने हैं। तो दोस्तों ये था आज आपका वीडियो जो कि टोटली बेस्ड था CFTRI एंट्रेंस एग्जाम पर। यहाँ पर आपने सारी इंफॉर्मेशन को देखा, क्या सिलेबस होना चाहिए, कब से आपको फॉर्म फिल करना है, रिजल्ट कब आएगा, ये सारी इंफॉर्मेशन आपने देखा। अब अगर आप ये चाहते हो कि Swa Education की तरफ से कोर्स को लॉन्च किया जाए जिससे कि आप अपनी प्रिपरेशन को स्मूथली कर सको, तो आप कमेंट कर सकते हो या फिर यहाँ जो नीचे नंबर फ्लो हो रहा है उस पर कॉन्टेक्ट करके फर्दर इंफॉर्मेशन ले सकते हो। फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.